हेलो एवरीवन, आज है 19 फरवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Adani Group के बारे में। Adani Group की जो मुसीबतें हैं वो कम होने का नाम नहीं ले रही है। एक के बाद एक बड़ी खबरें निकल कर आ रही है और एक के बाद एक नए एलिगेशंस इनके ऊपर लग रहे हैं जो कि कहीं ना कहीं इनकी परेशानी को बढ़ा सकते हैं। कल जब बाजार खुलेगा तो कहीं ना कहीं उसका एक इम्पैक्ट जो है वो पड़ता हुआ जरूर नजर आएगा। वीडियो में उसके बारे में हम डिस्कस भी करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो अदानी एंटरप्राइज में फ्राइडे को हमें गिरावट देखने को मिली थी, तकरीबन साढ़े चार परसेंट की गिरावट थी, एक हज़ार सात सौ उन्नीस रुपए पर यह क्लोज हुआ था। अदानी पावर पोर्ट कोई तेजी नहीं, कोई गिरावट नहीं, वहीं पर था five seventy seven rupees. Adani Wilmar पांच परसेंट के अपर सर्किट दिखाता हुआ नजर आया और पिछले दो दिनों से ये पांच परसेंट की अपर सर्किट चल रही है यहां पर। Adani Power सरप्राइजिंगली ये भी पांच परसेंट के अपर सर्किट पिछले दो दिनों से दिखा रहा है, हालांकि लगातार टूट रहा था, अब भागने की कोशिश कर रहा है। लेकिन अदानी गैस की बात करें, Adani Green में हालांकि दो परसेंट की तेजी जरूर है, लेकिन ट्रांसमिशन और गैस में अभी भी पांच पांच परसेंट की लोअर सर्किट लगी है। अंबुजा सीमेंट यहां पर थोड़ी सी तेजी हमें जरूर देखने को मिली है। ओवरऑल मैंने पहले भी कहा था कि मुझे अदानी की सभी कंपनियां पसंद नहीं है, लेकिन कुछ-कुछ कंपनियां हैं जहां पर आपका फोकस होना चाहिए। इस गिरावट में खरीदारी के बेहतरीन मौके वहां पर बनेंगे, क्योंकि वहां पर असेट्स जो है वो काफ़ी अच्छे हैं और बिजनेस भी काफ़ी स्ट्रांग है कुछ कंपनियों का। कौन सी कंपनी है वो भी हम बात करेंगे, लेकिन जो सबसे बड़ा एलिगेशंस अभी लग रहा है, और ये एलिगेशंस किसी और ने नहीं, फॉर्ब्स ने लगाया है। फॉर्ब्स ने पूरी रिसर्च करी है इसको लेकर। अदानी के जो भाई, गौतम अदानी के जो भाई है विनोद अदानी, आरोप यह है कि Vinod Adani pledge Adani Group promoter stake for 240 million loans. देखो 240 मिलियन डॉलर रुपए मतलब उतने प्लेज किए और लोन लिया भैया रशियन बैंक से इन्होंने। चलो लोन लेने में भी कोई भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पता है प्रॉब्लम सबसे बड़ी क्या है? सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है, और जो कहा जा रहा है, अगर अभी ये क्या सच है कितना झूठ है वो शायद Adani Group से कोई क्लैरिफिकेशन आने के बाद ही पता चल पाएगा। तो यहां पर वो है कि Hindenburg also said that there is zero disclosure of this pledge by Vinod Adani to Indian exchanges. मतलब कि विनोद अदानी ने रशियन बैंक को 240 मिलियन डॉलर्स के शेयर्स जो है वो गिरवी रखे और उसको अभी भी इंडियन एक्सचेंजेस में डिस्क्लोज नहीं किया गया है। और ट्वीट भी किया गया है, Hindenburg की तरफ से ट्वीट किया गया है, और जो आर्टिकल है वो फॉर्ब्स का आर्टिकल है कि गौतम अदानी के जो ओल्डर ब्रदर है एज फिक्सर के तौर पर कहा जा रहा है यहाँ पर। और देखिए फॉर्ब्स और जो ट्वीट किया है Hindenburg की तरफ से कि Forbes is out with a major article Evidencing hidden Adani promoter pledges. A private Vinod Adani control Singapore entity pledge Adani promoter stakes जो है 240 मिलियन डॉलर लोन लिया गया है रशियन बैंक से और कोई डिस्क्लोजर नहीं किया है इंडियन एक्सचेंजेस में, और ये बहुत बड़े एलिगेशंस हैं और अगर ये सच होते हैं तो ये बहुत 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 बड़ा डैमेज कर सकते हैं इनको। हालांकि टेम्पररी डैमेज होंगे, मैंने पहले भी कहा था कि कुछ कुछ कंपनियों में डैमेज होंगे, टेम्पररी होंगे, लेकिन लॉन्ग टर्म में एक ग्रोथ आएगी आपको। और कहाँ पर खरीदारी के मौके बनेंगे उसके बारे में भी इस वीडियो में मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। लेकिन यहाँ पर आर्टिकल भी है कि Adani Group में अगर देखो तो Hindenburg की रिपोर्ट के बाद काफ़ी बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली है और Hindenburg ने अब बड़े एलिगेशंस लगाए हैं, खास करके फॉर्ब्स की रिपोर्ट आने के बाद। तो ये बड़ी बात है। एक और बड़ी अपडेट यहाँ पर आई है और वो आई है भैया कांग्रेस पर्सन जो है जयराम रमेश, उन्होंने बहुत बड़ी बात करी है। और हालांकि ये देखो उन्होंने कोई ऐसा नहीं है कि उन्होंने कुछ कोई बहुत बड़ी चीज़ कह दी है, ठीक है, ये सबको पता था, लेकिन जो एलिगेशंस लगे रहे हैं वो डेफिनेटली उसको इनकार नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर उन्होंने ये कहा है कि जो गवर्नमेंट बॉडीज है LIC and SBI, जिन्होंने अदानी के एफपीओ में इन्वेस्ट किया था, वो जानते हुए भी कि शेयर लगातार गिर रहा है। और ये कहीं ना कहीं देखो यार, अगर कोई शेयर गिर रहा है, ठीक है, लगातार जो एफपीओ का प्राइस है, मार्केट प्राइस है, उससे भी ज्यादा प्राइस पे अगर कोई खरीद रहा है, वो भी गवर्नमेंट बॉडीज खरीद रही है। यहां पर अगर देखो तो ही claim that the among the anchor investor in Adani enterprise FPO were LIC, जाहिर सी बात है, जि, जिसने तकरीबन 300 करोड़ रुपए बिड किए थे, ठीक है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का एम्प्लॉय पेंशन फंड जिन्होंने 100 करोड़ रुपए बिड किए थे, एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस कंपनी जिन्होंने 125 करोड़ रुपए बिड किए थे यहां पर, वो भी तब जब अदानी के शेयर्स गिर रहे थे, मार्केट प्राइस से कम में थे। तो जाहिर सी बात है एलिगेशंस रखना जरूरी है। These publicly owned institutions participate in FPO despite the fact that the market price has dropped far below the issue price and that both LIC and SBI owned large chunk of Adani Group entities. तो ये भैया विपक्ष काफी बड़े पैमाने पर एलिगेशंस लगा रहा है गवर्नमेंट के ऊपर भी और अदानी के ऊपर भी। हालांकि मुझे लगता है कि जब ये, अ, एफपीओ आया था ना तो बहुत पहले उन्होंने करके रखा था, इवन रिपोर्ट्स आने से पहले भी, तो मैं उतना ज़्यादा ये नहीं मानता हूँ, लेकिन फिर भी अदानी के जो शेयर्स थे वो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूड थे, ठीक है, उससे आप इनकार तो नहीं कर सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूड थे ये। अदानी को लेकर एक बड़ी अपडेट आई है एंटरप्राइज को लेकर कि Adani enterprise to freeze capital expenditure in new road projects. और ये बड़ी बात है कि भैया आने वाले दौर में जाहिर सी बात है जो मार्केट की वॉलेटिलिटी को देखते हुए अभी उनको खुद पैसों की ज़रूरत है, तो जो नए रोड प्रोजेक्ट्स हैं उसके इन्वेस्टमेंट को शॉर्ट टर्म के लिए इन्होंने फ्रीज करके रखा हुआ है, क्योंकि अभी इनको खुद पैसा चाहिए ताकि बैंक्स को वो लोन रीपे कर पाए। और दूसरी बड़ी बात है, देखो एसबीआई ने क्या किया था अभी पता है आपको, एसबीआई ने इनसे और शेयर्स मांगे थे, आपको पता हो तो, और शेयर्स गिरवी रखने पड़े थे इनको, क्योंकि जाहिर सी बात है जिस कीमत पर इन्होंने लोन लिया था, जो, जो शेयर्स वो गिरवी रख के लोन लिया था, अगर शेयर की कीमत ही घट गई है तो एसबीआई बोलेगा कि भैया ज़्यादा तो ज़्यादा शेयर रख के जाओ या फिर, या फिर पैसा रख के जाओ। और ये दिक्कतें हैं, अगर शेयर प्राइस संभलती नहीं है तो और भी बैंक्स जो है वो ज़्यादा शेयर्स की डिमांड कर सकते हैं, लोन्स की भैया रीपेमेंट की भी डिमांड कर सकते हैं। तो ये एक सबसे बड़ा कंसर्न है यहाँ पर। चलो इंडियन बैंक्स ना करे, लेकिन बाहर की बैंक से तो पैसा लिया है ना, तो वो एक दिक्कत है। एक और बड़ी बात यहाँ पर देखो, अदानी को लेकर कुछ रूमर्स आती रहते हैं बीच बीच में। जैसे बीच में एक आई थी कि भैया अदानी जो है वो कर रहे अपनी इंटरनल इंडिपेंडेंट ऑडिट करवाने का इनका प्लान है ग्रांट थ्रेनॉन के जरिए, लेकिन बाद में खुद बोला कि यार ये एक रूमर है, हम कोई इंटरनल ऑडिट नहीं करा रहे, कोई इंडिपेंडेंट ऑडिट नहीं करवा रहे हम यहाँ पर। तो कहीं ना कहीं ये भी एक नेगेटिव इम्पैक्ट डाल सकता है, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर इन इतना कुछ है तो एक इंडिपेंडेंट बॉडी के थ्रू ऑडिट करवाना चाहिए, लेकिन अगर नहीं करवा रहे हैं तो जाहिर सी बात है कुछ तो है यहाँ पर। हालांकि मुझे लगता नहीं कि अदानी की सभी कंपनियां खराब है। मैंने पहले भी कहा था कि अदानी की शेयर में जो गिरावट है, अदानी एंटरप्राइज पसंद है मुझे, लेकिन 1700-1800 पे नहीं, 1100-1200 पे, ठीक है, अगर वहां पर जाता है तो खरीदारी के मौके बनते हैं। काफ़ी एनालिस्ट है जिनका ये भी कहना था कि किसी का कहना था कि 950 रुपये एक सही वैल्यू है, किसी का कहना था कि 650 रुपये एक सही वैल्यू है, लेकिन मुझे लगता है कि 1100 रुपये एक सही वैल्यू हो सकती है, 1100 से 1200 रुपये। रीज़न सिंपल है कि देखो ग्रुप बहुत बड़ा है, ठीक है, आज नहीं तो कल रिकवर करेगा, कई सारे प्रोजेक्ट कंपनी हैंडल कर रही है, डेफिनेटली शॉर्ट टर्म में बहुत बड़ा कैश का चंक है इनका। अभी सबने लोन मांगना शुरू कर दिया तो तब तो दिक्कत और भी ज़्यादा खराब हो जाएगी, ठीक है। लेकिन मैं ये मान के चल रहा हूँ, ये अज्यूम करके चल रहा हूँ कि ऐसा नहीं होगा, ठीक है, इस चीज़ को मैं अज्यूम करके चल रहा हूँ। दूसरी बड़ी कंपनी जो है वो अदानी पोर्ट पसंद है मुझे, साढ़े चार सौ रुपये पर गया था, मैंने कहा था खरीद लेना जब जा भी रहा था, और हालांकि टूट कर चार सौ रुपये के भी नीचे गया था एक, एक दिन में, जब इंट्राडे में गया था ये चार सौ रुपये के नीचे, कई सारे अच्छे मौके भी थे बाइंग करने के, बाद में तेज़ी भी देखने को मिल गई। तब मैंने कहा था कि अभी मत खरीदना। मैं अभी भी ये मानता हूँ कि साढ़े चार सौ से पाँच सौ रुपये का जो रेंज होगा वो शायद सही होगा यहाँ पर बाइंग को लेकर। अदानी विल्मर मुझे पसंद है, मैंने कई बार बोला है कि चार सौ रुपये के नीचे मुझे महंगा नहीं लगता है ये, लेकिन फिर भी जिस तरीके की न्यूज़ आ रही है उसको ध्यान में रखते हुए मैं किसी एक लेवल पर बहुत सारे शेयर्स कतई नहीं खरीदूंगा यहाँ पर, क्योंकि देखो प्रॉब्लम है, ठीक है। और इसीलिए मैं कोशिश करूंगा कि अगर चार सौ रुपये के नीचे जाता है मैं थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड करूंगा, वेट करूंगा, हर पचास रुपये की गिरावट में ऐड करता चला, चला जाऊंगा लॉन्ग टर्म के लिए। यहाँ पर किसी एक रेंज में कभी भी बाइंग नहीं करना चाहिए, यहाँ पर धीरे धीरे माल उठाना चाहिए। अदानी पावर मैंने पहले भी कहा था कि एक सौ दस रुपए के आसपास एक सपोर्ट नजर आता है, सौ से एक सौ दस रुपए का सपोर्ट मुझे नजर आता है। अगर वहां पर जाएगा तो खरीदारी के मौके ऑटोमेटिकली बन जाएंगे। इवन एक सौ बीस रुपए के आसपास भी होगा तो भी खरीदारी के मौके बनेंगे। तो मुझे लगता है कि शायद थोड़ा सा और करेक्शन यहाँ पर बनता है। इवन इनके क्वार्टर थ्री के जो रिजल्ट है वो कुछ खास अच्छे नहीं आए थे, जिसने शेयर में और ज़्यादा गिरावट हमको दिखाई। यहाँ पर एक दिन का जंप आया जरूर था, लेकिन जैसे ही क्वार्टर थ्री के खराब रिजल्ट आए ये टूटता चला गया।
और अभी यहाँ पर पता है हो क्या रहा है, पाँच परसेंट के अपर सर्किट, पाँच परसेंट के लोअर सर्किट, और सब कुछ न्यूज़ पर ट्रेड हो रहा है। अगर अच्छी न्यूज़ आ गई भाग जाएगा, अगर नहीं आई तो टूट जाएगा। अदानी गैस अवॉइड करिए, अभी भी बहुत महंगा है ये, नौ सौ सत्तर रुपये का शेयर है, गैस भरी हुई है। Adani Green काफ़ी बड़ा करेक्शन दिखाया है इसने, काफ़ी बड़ा, यहाँ पर sixty seven, sixty eight percent जितना करेक्शन यहाँ पर आया है। इवन अदानी गैस भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भी बहुत बड़े करेक्शन आए, सेवेंटी फाइव परसेंट तक टूट चुका है अदानी टोटल गैस, सेवेंटी फाइव परसेंट तक टूटा है ये, काफ़ी बड़ी गिरावट है यहाँ पर। अदानी ट्रांसमिशन यहाँ पर भी पिछले एक महीने में देखो तो सिक्सटी सिक्स परसेंट तक टूटा है। देखो मैंने, मैंने पहले भी कहा था, कई बार बोल चुका हूँ मैं कि इन तीन पर तो मैं कभी भी दाव नहीं लगाऊंगा। हाँ, अभी ये शायद थोड़ा सा और करेक्शन दिखाएंगे तब शायद सोच सकते हैं। अंबुजा सीमेंट अच्छी कंपनी है, तीन सौ रुपये के नीचे मौके बन सकते हैं, नज़र होनी चाहिए। तो कल का दिन काफ़ी अहम होने वाला है Adani Group ऑफ इंडस्ट्रीज़ के लिए, वो भी जब ये खबर निकल कर आई है भैया ये प्लेज वाली, तो कहीं ना कहीं शॉर्ट टर्म के लिए परेशानी इनके लिए खड़ी हो सकती है। तो देखते हैं कि कल क्या होता है। और अभी के लिए सेंटीमेंट फिफ्टी फिफ्टी है, ठीक है। विपक्ष के एलिगेशंस भी लग रहे हैं, कई सारी रिपोर्ट्स भी निकल कर आ रही है, विदेशों से यहाँ पर रिपोर्ट्स निकल कर आ रही है, कई सारी ब्रोकरेज हाउसेस की कमेंट्री निकल कर आ रही है, लेकिन साथ में एक इंडियन सेंटिमेंट भी है जो ये मानता है कि Adani Group ऑफ कंपनीज में देखो असेट्स तो है इनके, अच्छे असेट्स है कुछ कुछ कंपनी के, ठीक है, ठीक है, पोर्ट हो गया, विल्मर हो गया, कुछ कुछ असेट्स अच्छे हैं। और अगर शेयर गिरता है तो नीचे के लेवल पर खरीदारी के मौके बनते भी हैं। कहाँ पर बनेंगे जिसके बारे में ऑलरेडी मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है। तो बाकी मर्जी आपकी है, वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Adani Group ऑफ कंपनी के बारे में आप क्या सोचते हैं, जो रिपोर्ट्स आ रही है उसके बारे में आप क्या सोचते हैं, जो एलिगेशंस लग रहे हैं उसके बारे में आप क्या सोचते हैं, वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.